तो मैं हूँ रिश्कुमार और आप सभी का सौगत हमारे चैनल पर जिसका नाम अपना सपना मने मने तो आज हूँ बात करने वाले एक और नए पेपल अर्णिंग आप के बारे में डिसकर कि आप गेम खिलकर अच्छा कासा पेपल कैश अंड कर सकते हो और आवपलोड नम कर नाम किया है उस चीज के बारे में बात करते हैं और खोड़े जायकर चाहियर चेकर लिए दियो के आपका अजा है और इस प्रकार का अए यह आप को असली असे प्रेस्टेयर पर भी अवेमें बारे में आप जाकर इसको install भी कर सकते हो इसके pero не चेक कर सकते हो और जो भी चीजे आपको इंटरफेस होता है कुछ इस प्रिकार का दिखाता है ठीक है तो यहाँ पर आप यहाँ पर अप्शन किस किस के बारे में है उस चीज के बारे में बागते है तो यहाँ पर आप गेम खेल के और किस तरीके से आप earn कर सहकval.. तो सबसे पहले instruction पर दे रहा है Gwen इसपे CLICK करना आइस प 선생 смस्क्राइब फिर instruction पर देर है इसपे klick करना ऐ खिर इस पे klick कर दिये तो यह बिल्कुल तरीय तरीक़ों होता है जिसमें कि आपका थीन घर्शन का ओवरली औल में पर हैं दूसरा सोर्स ऑफ इंकम यहां पर आपको मिलन जाएगा त्योस्किल आपको क्या करना होगा यहां पर एक क्लिक करो देना तो जैसे आप क्लिक करो गो 필요 तो यहां नहीं तब आपको कई सारी टास्क होंगे ठीक है उन टास्क को कम्ति करना ओक्द तो कुछ वगिज़ ओवर्स होंगे ठीक है उन अफवर्स को आप जैसे व्हीं हिसाब करते तो उसके हिसाब से आपको टिकेट्स मिलते हैं यहां पर जैसे कि बता रहे है invite your friend to play यानि कि अगर आप invite करते हो अपने friend को तो वहाँ पर आपको पच्छिस सौ की ticket मिलती है और $0.10 का रुपए मिलती है अब यहाँ पर tickets क्या होते हैं इसको आम लोग convert कर सकते हैं रुपीज में कि नहीं कर सकते हैं उस सब चीज़े का बारे बात करते हैं तो basically जो tickets होती है उसको हम लोग convert कर सकते हैं रुपीज में ठीक है और यहाँ पर converter करने के लिए क्या करना में पढ़तते हैं उस sneakers के बारे में बात करते हैं तो convert करने के tickets को रुपीज में convert करने के लिए आपको simply लिए इस पे wallet option पर जाना होगा ठीक है तो जैसे आप wallet option पर click करोगे तो जैसे आप wallet option पर click करोगे तो आपको यहां पर dollars का sign दिक रहोगा ठीक है तो जैसे आप dollars के सांथ क्लिक करोगे तो यहां पर आप convert कर सकते हो, tickets को dollars में और almost 10,000 tickets जो उती है वो आपकी .10 dollars के equal होती है तीक है यानि कि अगर आप 10,000 tickets कर लेते हो ठीक है तो उसके जो कीमत होगी वो .10 dollars के equal होती है ठीक है लेकिन उसके लिए आपके पास minimum amount होना चाहिए minimum threshold होना चाहिए minimum threshold कि इतना होता उसका 10 dollars के आसपास होता ठीक है इतना तो आपके पास होना चाहिए ठीक है तब आप redeem करा सकते हो तो इस वीडियो में किवाल इतना ही I hope आपका हमारी वीडियो अच्छी लेगा अगर अच्छी लेगा तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाना ना भूलेगा हमारी लेडिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए have a good day सान आ रहा